फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि पुरुष फर्टिलिटी को कैसे बढ़ाया जाए, पुरुष की प्रजनन क्षमता है उसको कैसे इंक्रीज किया जाए। तो फ्रेंड्स, मैं पिछले कुछ दिनों से फर्टिलिटी के ऊपर ही वीडियो बना रही हूँ, जिसमें मैंने बताया था फर्टिलिटी होती क्या है, उसके क्या सिम्टम होते हैं, उसके क्या रीज़न होते हैं। तो आज के वीडियो में मैं बताऊंगी कि अगर आपको ये प्रॉब्लम है, आप जान चुके होंगे कि आपको फर्टिलिटी की प्रॉब्लम है, तो मैं आज अपने वीडियो में बताऊंगी कि फर्टिलिटी को कैसे इंक्रीज किया जाए, प्रजनन क्षमता को कैसे बढ़ाया जाए। तो फ्रेंड्स, ऐसे कुछ उपाय होते हैं, ऐसे कुछ आ, मैं उपाय बताऊंगी आज की वीडियो में, अगर जिनको आप ना नियमित रूप से फॉलो करोगे तो आप ना कुछ ही दिनों में अपनी इस प्रॉब्लम से निजात पा सकोगे। तो hello guys, welcome back to my YouTube channel Shashi pregnancy tips. Friends, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लिया करो। आप लोग नहीं करते हो, प्लीज़ कर लिया करो।
फ्रेंड्स
आजकल के टाइम में मेल इनफर्टिलिटी की संख्या है वो काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज हो रही है। इसका सबसे मुख्य कारण है आजकल का लाइफस्टाइल। आजकल का लाइफस्टाइल बहुत ही बिगड़ गया है, जिसमें आजकल का खाना, जो कि हम ज़्यादातर जंक फूड खाना पसंद करते हैं, घर का खाना पसंद करते ही नहीं है, जिसके कारण भी ये सब चीज़ों पर इफ़ेक्ट पड़ता है।
है।
तनाव और नशीली चीज़ों का सेवन, खान पान और जीवन शैली पर ध्यान देकर इनफर्टिलिटी की समस्या से बचा जा सकता है।
इन
फर्टिलिटी की प्रॉब्लम होने पर पुरुष अपनी महिला पार्टनर को गर्भवती करने में असफल होता है, वो उसको कंसीव नहीं करा पाता है। तो इसके कई सारे उपाय होते हैं। इसका इलाज करने से पहले डॉक्टर भी ना कुछ टेस्ट और जांचें करवा आ, करवाते हैं कि जिससे उनको पता लगा सकें कि किस कारण से उनको ये प्रॉब्लम हो रही है। तो इस कारण की पुष्टि करने के बाद ही डॉक्टर उपचार की प्रक्रिया शुरू करते हैं, वो अपना इलाज शुरू करते हैं। मेल इनफर्टिलिटी का इलाज ना कई तरह से किया जा सकता है। इसका इलाज पुरुष की उम्र और उसके पूरे स्वास्थ्य को पर ही निर्भर करता है। वो सारे टेस्ट उसके करते हैं, उसके आधार पर ही वो उसका इलाज शुरू करते हैं। अगर आप डॉक्टर से इलाज नहीं करवाना चाहते हो, आप चाहते हो कि आपकी ये प्रॉब्लम है ना अपने आप ही ठीक हो जाए, ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं आई है, तो ऐसे कुछ उपाय होते हैं जिनको अगर नियमित रूप से आप फॉलो करोगे तो आपको अपनी प्रॉब्लम से निजात मिलेगी।
हैं।
यह एक लंबा प्रोसेस होगा, इसमें टाइम लग सकता है। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको टाइम लगेगा, परंतु अगर आप नियमित रूप से यह उपाय फॉलो करोगे तो आपको ज़रूर इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम से निजात मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, नंबर एक है सिगरेट और शराब से दूर रहें।
फ्रेंड्स अगर
अगर आप सिगरेट पीते हो, आप शराब भी पीते हो, तो फ्रेंड्स अगर आपको ना ये इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम है, आपको डॉक्टर ने बताया है कि आपको कंसीव करने में प्रॉब्लम हो रही है, आपको इनफर्टिलिटी की समस्या है, तो आपको अपनी ये आदत छोड़नी पड़ेगी, तभी जाकर आप अपनी इस समस्या से निजात पा सकोगे। तो नंबर दो होता है नियमित रूप से व्यायाम करें। फ्रेंड्स, आपको हल्के फुल्के व्यायाम भी शुरू कर देने चाहिए, जिससे इस ये एक नेचुरल तरीका होता है जिससे हमारे बॉडी में ना कुछ हार्मोन्स चेंज होते हैं और उसकी वजह से इस समस्या से हम लोग ना निजात पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको हल्के फुल्के व्यायाम भी शुरू कर देने चाहिए। नंबर तीन होता है तनाव से दूर रहने की कोशिश करें। फ्रेंड्स, वैसे तो हर किसी की लाइफ में कुछ न कुछ प्रॉब्लम होती है तो आ, वो तनाव से ग्रसित हो जाता है, लेकिन आ, ऐसा नहीं है कि अगर प्रॉब्लम है तो आपको टेंशन लेनी लेनी है, ऐसा नहीं है। प्रॉब्लम हर किसी की लाइफ में होती है, फिर भी आप कोशिश करें कि आप ना कम से कम तनाव में रहें, आप टेंशन ज़्यादा ना लें। तो अगर आप ऐसा कुछ दिनों तक करोगे नियमित रूप से तो आपको इस प्रॉब्लम से निजात मिल सकती है। नंबर चार होता है अधिक दवाओं का सेवन न।
फ्रेंड्स
अगर आप बहुत सारी दवाइयाँ यूज़ करते हो, आपको इनकेस में कोई मेडिकली प्रॉब्लम है तो आप ना कम से कम दवाइयों का सेवन करें। हो सके तो होम रेमेडी भी होती हैं, कुछ ऐसी बीमारियाँ भी होती हैं जिनमें हम अगर होम रेमेडी यूज़ करते हैं तो भी उस प्रॉब्लम से हमको, बीमारी से हमें छुटकारा मिल जाता है।
को
तो फ्रेंड्स, आप कम से कम दवाइयाँ लेने की कोशिश।
करें।
नंबर पाँच, रोज़ाना कुछ समय तक मेडिटेशन ज़रूर करें। फ्रेंड्स, आपको कुछ समय के लिए ही सही, लेकिन मेडिटेशन ज़रूर करना है, जिससे आपका माइंड ना एकदम शांत रहेगा और आप ना तनाव से भी दूर रहोगे। नंबर छः होता है पोषक तत्वों से भरपूर आहार का सेवन करें। फ्रेंड्स, आपको ना अपनी डाइट में ना पोषक तत्वों से भरपूर खाना ही रखना है। आप जंक फूड अवॉइड कर देना है आपको, और आपको पोषक तत्वों से भरपूर आहार का सेवन करना है, जिससे आपकी इस प्रॉब्लम से जल्दी से जल्दी आपको छुटकारा। नंबर सात होता है एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर चीज़ों को आपको अपनी डाइट में शामिल करना है।
मिल सके।
फ्रेंड्स, अपनी डाइट में आपको ना एंटीऑक्सीडेंट से जो रिलेटेड चीज़ें होती हैं उनको अपनी डाइट में आपको शामिल करना है। नंबर आठ होता है अपने लाइफस्टाइल को सुधारें। फ्रेंड्स, आजकल का बिजी शेड्यूल होता है, उसमें सब बिजी रहते हैं, तो कोई रात को बारह बजे खा रहा है, कोई रात को ग्यारह बजे खा रहा है। आपको ऐसा नहीं करना है, आपको ना खाना टाइम से खाना है, आपको लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर सब टाइम टू टाइम करने हैं। आपको रात को टाइम से सोना है, सुबह टाइम से उठना है। तो आपको अपनी ना इस लाइफस्टाइल को ना सुधारना है, जिसकी वजह से आपको अपनी इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिल सके। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.